Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Harjeet Kaur और हमारा आज का टॉपिक है नेशनल पार्क्स। तो सबसे पहले देखते हैं कि नेशनल पार्क्स होते क्या है। नेशनल पार्क वो एरिया होता है जो rich in flora and fauna हो और जहाँ पे पूरा प्रोटेक्शन का काम हो, वहाँ की वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट किया जाए, वहाँ के इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जाए। नेशनल पार्क्स में कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी परमिटेड नहीं होती except those authorized by the state's chief wildlife warden. अब देखो यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी कोई भी परमिटेड नहीं होती, लेकिन सिर्फ उतनी ही एक्टिविटीज परमिटेड होती है जिसकी परमिशन वहाँ का स्टेट का चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन देता हो। और ये जो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है ये किस चीज़ की परमिशन देता है, किस चीज़ की परमिशन इसको देनी होती है, वो कहाँ पे मेंशन है, वो मेंशन है chapter 4 of the wild life protection act 1972। तो जो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन है ना, वो अपनी मर्जी से परमिशन नहीं दे सकता, वो सिर्फ उन्हीं चीज़ों की परमिशन दे सकता है जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में मेंशन है। फिर वही क्वेश्चन आता है कि हम नेशनल पार्क्स तो घूमने जाते हैं, अगर वहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी परमिटेड ही नहीं होती तो हम घूमने कैसे जाते हैं? तो हम नेशनल पार्क में जहाँ पे घूमने जाते हैं ना, हम सिर्फ उस एरिया तक ही घूमने जाते हैं जहाँ तक की परमिशन मिली होती है, जहाँ तक की परमिशन हमें स्टेट के चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन ने दे रखी होती है according to wild life protection act 1972। National parks में ग्रेजिंग, हंटिंग, फॉरेस्ट्री, कल्टीवेशन जैसी कोई भी एक्टिविटीज परमिटेड नहीं होती, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होती है। Grazing, hunting, forestry and cultivation जैसी जो एक्टिविटीज है वो नेशनल पार्क्स में स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं नेशनल पार्क से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स। इंडिया का जो फर्स्ट नेशनल पार्क था वो बना था 1936 में और उसका नाम क्या था, हैली नेशनल पार्क। ठीक है, 1936 में बना था और उसका नाम था हैली नेशनल पार्क, लेकिन अभी उसका नाम हैली नेशनल पार्क नहीं है, अभी उसका नाम है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और ये कौन सी स्टेट में है? ये है उत्तराखंड में। ठीक है, उत्तराखंड में है। फर्स्ट नेशनल पार्क 1936 में बना था। जब बना था उस टाइम पे इसका नाम था हैली नेशनल पार्क, अब इसका नाम है Jim Corbett national park, right. अब देखो, जब हम किसी को फर्स्ट टाइम मिलते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, हेलो हाय, ये बोलते हैं ना। तो हम उसको हेलो हाय एक बार बोलते हैं, कोई 36 बार नहीं बोलते, राइट। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, first national park Hailey national park, hello से आ गया Hailey, Hailey national park, hello एक बार बोलते हैं, 36 बार नहीं बोलते। तो कब बना था, 1930 में बना था, ठीक है। हैली नेशनल पार्क 1936 में बना था। अब उसका नाम क्या है? अब उसका नाम है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है। फर्स्ट टाइम जिम गए तो वहां उसका नाम बन गया जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम हर, हर कोई बंदा फर्स्ट टाइम कभी ना कभी तो जिम जाता ही है ना, तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो कि जो फर्स्ट नेशनल पार्क है वो है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। 1970s तक अगर हम बात करें इंडिया में, 1970s तक इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 5 नेशनल पार्क्स थे। उसके बाद 1972 में आया वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, और उसके बाद 1973 में आया प्रोजेक्ट टाइगर। प्रोजेक्ट टाइगर क्यों आया था, लाया गया था? प्रोजेक्ट टाइगर आया था जो टाइगर की पॉपुलेशन थी उसको कंजर्व करने के लिए, टाइगर के हैबिटेट्स को सेफ गार्ड करने के लिए लाया गया था प्रोजेक्ट टाइगर। और उससे पहले आया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में। और उसके बाद 1970 तक सिर्फ इंडिया में 5 नेशनल पार्क थे। और उसके बाद जब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया 72 में, उसके बाद अभी तक टोटल कितने नेशनल पार्क हो गए? 106 नेशनल पार्क्स। अभी के लिए अगर हम बात करें जनवरी 2023 की, अब के, अब तक टोटल कितने नेशनल पार्क्स है? 106 नेशनल पार्क्स है। टोटल एरिया कितना कवर किया हुआ है? 44,378 किलोमीटर स्क्वायर का एरिया कवर कर रखा है। और कंट्री का टोटल जियोग्राफिकल एरिया की बात करें तो टोटल जियोग्राफिकल एरिया में से 1.35% जो एरिया है वो हमारे नेशनल पार्क्स ने कवर किया हुआ है, राइट। और 100, अब देखो फर्स्ट नेशनल पार्क की हमने बात कर ली, हैली नेशनल पार्क, जिसका अब नाम क्या है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। लेकिन फिर लास्ट वाला जो लेटेस्ट वाला जो है, लास्ट लेटेस्ट जो मर्जी बोलो, जो लेटेस्ट हमारा रिसेंट वाला जो नेशनल पार्क है वो कौन सा है? वो है रायमोना नेशनल पार्क। कौन सा है? 106 जो नेशनल पार्क है वो कब बना था? जून 5 2021 को बना था, जिसका नाम है रायमोना नेशनल पार्क। राय मांगी नहीं मांगी, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया कि जो रिसेंटली एडेड नेशनल पार्क है, 106 नेशनल पार्क है, वो है रायमोना नेशनल पार्क, ठीक है। राय मांगी हो नहीं मांगी हो, लेकिन हमने दे दी कि जो लेटेस्ट वाला जो रिसेंटली एडेड नेशनल पार्क है वो है रायमोना नेशनल पार्क, राइट। फिर बात आती है लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट की। लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क। और स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? South Button national park. Button small सा होता है, छोटा सा बटन होता है, तो बटन से आ गया स्मॉलेस्ट, छोटा होता है बटन, तो साउथ बटन कौन सा है? Smallest national park. Largest national park कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क, राइट।
तो हेमिस नेशनल पार्क को कैसे याद करोगे? मिस कर रहे हैं, किसको मिस कर रहे हैं? लार्जेस्ट नेशनल पार्क को मिस कर रहे हैं। लार्जेस्ट नेशनल पार्क को घूमने जाना है, उसको लार्जेस्ट नेशनल पार्क को देखना मिस नहीं करना है, ठीक है। तो मिस से हो गया लार्जेस्ट, ठीक है। लार्जेस्ट नेशनल पार्क देखना जरूरी है, मिस नहीं करना है, मिस नहीं करना है, ठीक है। तो Hemis largest, right. Smallest south button, button छोटा सा होता है साउथ बटन, और शर्ट का जो सबसे नीचे वाला बटन होता है, सबसे छोटा सा एक एक्स्ट्रा बटन दे रखा होता है ना छोटा सा, तो वो क्या हो गया साउथ बटन स्मॉलेस्ट। वहां से भी जैसे मर्जी याद रख सकते हो। फिर बात करते हैं मैरीन नेशनल पार्क्स की। इंडिया में total six marine national parks है, ठीक है। कौन कौन से है? Marine national park gulf of Kutch, और एक है gulf of Mannar national park जो कि तमिलनाडु में है। देखो गल्फ ऑफ कच्छ कहाँ पे है? गुजरात में है। तो गल्फ ऑफ कच्छ वाला जो मेरीन नेशनल पार्क है कहाँ पे होगा? गुजरात में ही होगा। फिर दूसरा गल्फ ऑफ मनार, दो गल्फ गल्फ वाले हो गए, ठीक है। एक gulf of Kutch, gulf of Mannar, ठीक है। दो national marine national park, gulf gulf, gulf of Kutch, gulf of Mannar, ठीक है, याद हो जाएंगे। फिर चलते हैं नेक्स्ट वाले, Mahatma Gandhi marine national park Andaman Nicobar पे है, और एक है रानी झांसी मैरीन नेशनल पार्क, ये भी अंडमान निकोबार में ही है। अब देखो महात्मा गांधी जी कौन थे? फ्रीडम फाइटर थे। रानी झांसी लड़, ये भी खूब लड़ी थी, ठीक है। तो जो हमारे फ्रीडम फाइटर है उनके नाम पे अंडमान निकोबार में दो marine national, marine national parks बने हुए हैं। कौन से हैं? महात्मा गांधी एंड रानी झांसी, ठीक है। पहले दो थे गल्फ गल्फ वाले, gulf of Kutch and gulf of Mannar, दूसरे वाले हो गए महात्मा गांधी एंड रानी झांसी। अब बचे हैं पीछे दो, मलवा एंड गहीर मथा, ठीक है। मलवे के साथ मत्था नहीं मारना, ठीक है, मलवे के साथ मत्था नहीं मारना। तो मलवा गहीर मथा मैरीन सेंचुरी ओडिशा में है, और मलवा मैरीन सेंचुरी ये कहाँ पे है? ये है महाराष्ट्र में, ठीक है। तो यहाँ से ये दोनों भी याद रह जाएंगे, ठीक है। हमने इसको तीन सेट्स में याद किया है। छह टोटल मरीन नेशनल पार्क्स है इंडिया में। कौन कौन से है? दो गल्फ वाले हो गए, दो हो गए महात्मा गांधी एंड रानी झांसी वाले, और लास्ट में दो मलवा से मत्था नहीं मारना है, तो मलवा गहीर मथा। फिर चलते हैं स्टेट वाइज नेशनल पार्क्स को लर्न करने की कोशिश करते हैं। टोटल कितने नेशनल पार्क्स है? 106 नेशनल पार्क्स है टोटल। तो अब हम इनको कैसे याद करेंगे? हम इनको याद करेंगे स्टेट वाइज, ठीक है। आधे आज लर्न करेंगे और आधे वाले हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो शुरू करते हैं सबसे पहले UT of Jammu Kashmir and Ladakh से। लद्दाख में एक ही नेशनल पार्क है, कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क, जो कि लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, ठीक है। मिस नहीं करना है, देखना है। हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पे है? लद्दाख में। ये रहा हमारा लद्दाख। तो लद्दाख में एक ही है, L for Ladakh, L for largest, सबसे बड़ा नेशनल पार्क, तो हेमिस नेशनल पार्क। फिर बाकी के तीन आते हैं जम्मू एंड कश्मीर में। कौन कौन से? सिटी फॉरेस्ट, जिसको सलीम अली नेशनल पार्क बोलते हैं, दूसरा है डाचीगम नेशनल पार्क, तीसरे वाला है किश्तवाड़ नेशनल पार्क। अब देखो जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर का बॉर्डर लगता है पाकिस्तान के साथ। अक्सर कर यहाँ पे लड़ाइयाँ होती रहती है, वॉर चलती रहती है, ठीक है। वॉर तो यहाँ पे चलती रहती है, लेकिन गम करने की कोई बात नहीं है, उदास होने की बात नहीं है, कोई गम नहीं है। वॉर हो रही है, ठीक है, कोई गम नहीं है। गम क्यों नहीं है? क्योंकि अब आ चुके हैं सलीम अली। सिटी में कौन पहुंचा है? सलीम अली पहुंच गए हैं, इसलिए वॉर का कोई गम नहीं है, राइट। तो यहाँ से ये तीनों याद हो जाएंगे। वॉर चल रही है, कोई गम नहीं है। क्यों गम नहीं है? क्योंकि सिटी में सलीम अली आ गए हैं, राइट। नेक्स्ट चलते हैं हिमाचल प्रदेश। ये रही हमारा हिमाचल प्रदेश का मैप। हिमाचल प्रदेश में टोटल पांच नेशनल पार्क्स हैं। फर्स्ट है great Himalayan national park, then है Inderkilla national park, Kheer Ganga national park, Pin valley national park and Simbalbara national park. अब ग्रेट हिमालय घूम कर आए हैं, हिमालयाज हिमाचल में अक्सर कर लोग घूमने जाते हैं, तो ग्रेट हिमालय घूम कर आया है कोई बंदा। घर जब वो वापस आया तो उसने देखा उसकी माँ ने खीर बना रखी है, ठीक है, और ये बड़ी अजीब खीर है। अब खीर बनती है दूध की, लेकिन ये गंगा के पानी की खीर बना रखी है, ठीक है। ग्रेट हिमालय से आया है बंदा घूमकर, हिमालय को घूमकर आया, तो माँ ने सोचा अब घूम फिर कर आया है बच्चा तो क्यों ना उसके लिए खीर बनाए। तो माँ ने खीर बनाई है गंगा के पानी से, गंगा के पानी की खीर बनी हुई है, और वो बंदा भी घूमकर आया है तो वो खुद को राजा समझ रहा है। वो बोल रहा है, कहता मैं किले में बैठकर खीर खाऊंगा, ठीक है, किले में बैठकर खीर खाऊंगा। क्यों? क्योंकि अब मैं बाल नहीं रहा, बड़ा हो गया हूँ, ठीक है। बंदा बोल रहा है किले में बैठकर खीर खाऊंगा, मैं बाल नहीं रहा, बड़ा हो गया हूँ, तो इसलिए मुझे पिन ड्रॉप साइलेंस चाहिए, कोई बोलेगा नहीं। माएँ होती है ना, बोलती रहती है कि नहीं नहीं बेटा यहाँ पे बैठकर खा, मेरे पास बैठ जा, बातें कर। वो बोल रहा है नहीं, मैं किले में बैठकर खीर खाऊंगा, अब मैं बाल नहीं हूँ, बड़ा हो गया हूँ, इसलिए मुझे पिन ड्रॉप साइलेंस चाहिए, कोई नहीं बोलेगा, राइट। तो हिमाचल के पांच हो गए। ग्रेट हिमालय घूम कर आया है, गंगा के पानी की खीर बनाई है, खीर गंगा हो गया, किले में बैठकर खा रहा है, बाल बड़ा हो गया है, सिंबल बारह, तो पिन ड्रॉप साइलेंस चाहिए से हो गया Pin valley national park, right. Next चलते हैं हरियाणा पे। हरियाणा में दो नेशनल पार्क है, Kalesar and Sultanpur national park, ठीक है। अब मूवी थी सुल्तान, तो बेसिकली सुल्तान जो मूवी बनी है हरियाणा स्टेट में ही बनी है। तो अब देखो जो हरियाणा वाले होते हैं बड़े ही सुल्तान लोग होते हैं, ठीक है, तो बहुत खुद को सुल्तान मानते हैं, इसीलिए कभी वो अपना सिर नहीं झुकाते, सिर ऊपर करके चलते हैं। हरियाणा वाले लोग बड़े ही सुल्तान लोग होते हैं, सर ऊपर करके चलते हैं, सिर नहीं झुकाते, ठीक है। तो सुल्तान से सुल्तानपुर हो गया, सर नहीं झुकाते से कालेसर हो गया, राइट। नेक्स्ट चलते हैं उत्तराखंड पे। उत्तराखंड में टोटल सिक्स नेशनल पार्क्स है। कौन कौन से? Corbett national park, Gangotri national park, Govind national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park and valley of flower national park.
अब देखो उत्तराखंड में, उत्तराखंड में क्या हो रहा है, एक है राजा जी, एक है गोविंद जी, ठीक है। उत्तराखंड में गए, एक है राजा जी उत्तराखंड में, एक है गोविंद जी, ठीक है। दोनों बहुत अच्छे हैं, राजा जी भी अच्छे हैं, गोविंद जी भी अच्छे हैं। हर एक बात का उत्तर जल्दी जल्दी दे देते हैं, उत्तर दे देते हैं, ऐसे हो जाएगा उत्तराखंड, ठीक है। गोविंद जी और राजा जी हर एक बात का जल्दी जल्दी से उत्तर दे देते हैं। और इन दोनों के बीच में लगी है एक बेट। किस चीज़ की बेट लगी, ठीक है। दो है यहाँ पे, राजा जी है, एक गोविंद जी है, बहुत इंटेलिजेंट है, जल्दी जल्दी उत्तर दे देते हैं हर बात का। इन दोनों के बीच में बेट लग गई। बेट किस चीज़ की लगी है कि जो गंगोत्री देवी है ना, उसको कौन फूल चढ़ाएगा, कौन सबसे ज्यादा फ्लावर्स चढ़ाएगा गंगोत्री देवी को, ठीक है। गंगोत्री देवी, देवी से नंदा देवी हो गया, गंगोत्री से गंगोत्री नेशनल पार्क, देवी से नंदा देवी नेशनल पार्क। कौन ज्यादा फ्लावर्स चढ़ाएगा, फ्लावर से होगा valley of flowers national park, ठीक है, याद हो जाएगा। गोविंद और राजा जी दो है तो बहुत ही इंटेलिजेंट है, जल्दी जल्दी उत्तर दे देते हैं हर बात का। उत्तर से उत्तराखंड हो गया, उत्तराखंड के है दोनों राजा जी और गोविंद जी। दोनों के बीच में बेट लगी कि गंगोत्री देवी को कौन ज्यादा फ्लावर चढ़ाएगा, तो फ्लावर से हो गया valley of flower national park, right. Next चलते हैं उत्तर प्रदेश पे। उत्तर प्रदेश दूध के लिए फेमस है, काफी दूध मिलता है उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ पे एक ही नेशनल पार्क है जिसका नाम है दुधवा नेशनल पार्क। नेक्स्ट चलते हैं बिहार में। बिहार में है वाल्मीकि नेशनल पार्क। अब जो बिहार वाले लोग होते हैं ना, काफ़ी इंटेलिजेंट है, माना जाता है कि ज़्यादातर जो आईएएस का पेपर क्रैक करते हैं ना, वो बिहार वाले ही होते हैं, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बैठकर बहुत मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं कि उनको कोई ध्यान नहीं रहता, अपने बालों का भी ध्यान नहीं रहता, लंबे हो गए, छोटे हो गए, गंजे हो गए, कैसे हो गए, उनको कोई ध्यान नहीं रहता, अपने बालों का भी ध्यान नहीं रहता, इतना पढ़ते हैं, दिन रात एक कर देते हैं आईएएस का पेपर निकालने के लिए। तो बिहार वाले इतना पढ़ते हैं कि उनको बालों का भी ध्यान नहीं रहता। तो बालों से हो गया वाल्मीकि नेशनल पार्क, कहाँ पे है? बिहार में। नेक्स्ट चलते हैं राजस्थान पे। राजस्थान में टोटल फाइव नेशनल पार्क्स है। कौन कौन से? डेजर्ट नेशनल पार्क। देखो राजस्थान का जैसे ही नाम आता है तो हमारे दिमाग में क्या आ जाता है? डेजर्ट। राजस्थान है, डेजर्ट तो होगा ही होगा, तो वहां से आ गया डेजर्ट नेशनल पार्क। फिर क्योलाडियो, नेक्स्ट है Mukundra hills, Keoladeo Ghana national park है इसका पूरा नाम। देन है मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क, फिर आता है Ranthambore national park and Sariska national park. Rajasthan क्या है? डेजर्ट है। क्यों डेजर्ट है? सोचा है कभी? नहीं सोचा। राजस्थान डेजर्ट है, क्यों डेजर्ट है? क्यों से? क्योलादियो घाना नेशनल पार्क। क्यों है भाई?
अब इसकी स्टोरी क्या बताई है, क्यों डेजर्ट है? क्योंकि जब रन में ये लड़ रहे थे ना राजस्थान वाले, जब रन में लड़ रहे थे तो सिर देने से पीछे नहीं हुए, मुक गए लेकिन सिर देने से पीछे नहीं आए। खत्म हो जाना को पंजाबी में बोलते हैं मुक गए, ठीक है। तो ये मुक गए लेकिन सर देने से पीछे नहीं हटे, इसीलिए यहाँ पे क्या बन गया, डेजर्ट बन गया, पानी खत्म हो गया, ठीक है। राजस्थान डेजर्ट है, क्यों डेजर्ट है? क्योंकि रन में जब लड़ रहे थे तो अपना सिर देने से पीछे नहीं हटे, इसीलिए यहाँ का पानी मुक गया, राइट। कोई सेंसिबल स्टोरी नहीं है बट स्टिल याद रखने के लिए आप कर सकते हो। Desert, Keoladeo, Mukundra, Ranthambore and Sariska national park. Next चलते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में इंडिया में से सबसे ज़्यादा National Parks है। अब अगर आप नेट पे सर्च करोगे ना कि मध्य प्रदेश में टोटल कितने National Parks है, तो किसी जगह पे आपको टेन आएगा आंसर, किसी जगह पे इलेवन आएगा, किसी जगह पे ट्वेल्व आएगा, ठीक है। अलग अलग आंसर मिलेगा। कोई बोलेगा टेन National Parks है, कोई साइट वाले बोलेंगे इलेवन है, किसी साइट वाले बोलेंगे ट्वेल्व है, लेकिन मैंने यहाँ पे ट्वेल्व National Parks लिखे हुए हैं। रीज़न बीइंग, एक तो है ओमकारेश्वर नेशनल पार्क, ये किसी जगह पे मेंशन है, किसी साइट में तो ये मेंशन है कि नेशनल पार्क है, किसी जगह पे मेंशन नहीं है। सेकेंड आता है पेंच नेशनल पार्क। अब ये जो पेंच नेशनल पार्क है ना, ये दो स्टेट्स में शेयर होता है, महाराष्ट्र में और मध्य प्रदेश में। इसीलिए अब ये जो पेंच नेशनल पार्क है ना, ये किसी जगह पे ये लिख देते हैं टोटल इलेवन बना देते हैं, किसी जगह पे पेंच नेशनल पार्क लिस्ट में से निकाल के वो महाराष्ट्र वाली लिस्ट में ऐड कर देते हैं। तो इसीलिए ये जो पेंच वाला है ना, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, क्योंकि ये दोनों स्टेट्स में शेयर हो रहा है। कभी ये मध्य प्रदेश में इसको काउंट करते हैं, कभी महाराष्ट्र में, कोई कोई साइट वाले मध्य प्रदेश में काउंट कर रहे हैं, कोई साइट वाले महाराष्ट्र में। तो ये दोनों जो है ये थोड़ी सी एक्सेप्शन में आते हैं। बाकी के जो नेशनल पार्क है वो तो मध्य प्रदेश में है ही है, ठीक है। तो अब इन दोनों को पहले याद कर लेते हैं, Omkareshwar national park and Pench national park. अब देखो पेपर में जो क्वेश्चन आता है ना, तो उसमें क्या होगा, उसमें आपको नेशनल पार्क का नाम दे रखा होगा और आपको पूछ लेंगे कि कौन सी स्टेट में है, या फिर स्टेट का नाम दे रखा होगा और नीचे ऑप्शन होएगी कि कौन सी स्टेट में नीचे वालों में से कोई नेशनल पार्क है, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन बनेगा। तो इसीलिए मैंने दोनों इसमें ऐड कर दिए, पेंच भी और ओमकारेश्वर भी। अगर क्वेश्चन आता है तो आंसर दे सकते हो, अगर नहीं आता तो वेल एंड गुड, कोई चक्कर नहीं है। तो सबसे पहले ओमकारेश्वर एंड पेंच याद करते हैं। ओमकारेश्वर, ओम, ओम को लिखना है, किससे लिखना है, पेन से लिखना है। ओम को पेन से लिखना है, Omkareshwar and Pench national park. फिर चलते हैं बाकी के दस पे। तीन दोस्त हैं, कौन कौन से हैं? एक तो है संजय, एक है माधव और तीसरा है पाल, ठीक है। तीन दोस्त है, तीनों ने प्लान बनाया घूमने का। कहाँ घूमने जाना है? वन में घूमने जाना है। तीनों ने प्लान बनाया कि हम वन में घूमने जाएंगे, ठीक है। और ये जो प्लान बना है, यूजली जो हमारे घूमने का प्लान होता है वीकेंड पे बनता है, सैटरडे संडे को, संडे ऑफ होता है। इन्होंने सोचा चलो सैटरडे को निकल जाएंगे, ठीक है, सैटरडे को हम वन में घूमने जाएंगे, ठीक है। संजय, माधव एंड पाल तीनों ने प्लान बनाया कि हम वन में घूमने जाएंगे। वन मीन्स जंगल में, तो वन में घूमने जाएंगे। कब जाएंगे? सैटरडे को घूमने चले जाएंगे। चले गए, वहां पे गए घूमने, तो वहां पे उन्होंने सबसे पहले क्या देखा? वहां पे सबसे पहले उन्होंने देखा डायनासोर। उन्होंने देखा बहुत बड़ा डायनासोर है, डर गए। फिर उन्होंने देखा आगे एक फॉसिल भी पड़ा है। उन्होंने देखा अरे डायनासोर है और साथ में डायनासोर का फॉसिल भी है। उन्होंने सोचा क्यों ना हम पहले इस डायनासोर को बांध लें, अगर हम डायनासोर को बांध लेंगे ना तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। डायनासोर को बांध देते हैं, फिर जंगल घूमेंगे। अब फिर उन्होंने सोचा डायनासोर को बांधते हैं, तो डायनासोर को वो बांधने लगे। अब जैसे ही वो डायनासोर को बांधने लगेंगे तो उनको लगेगा डर। जब वो उनको डर लगेगा तो वो भगवान को याद करेंगे, अपने कान्हा जी को याद कर रहे हैं, डायनासोर को बांध रहे हैं, साथ में कान्हा जी को याद भी कर रहे हैं, ठीक है। डायनासोर को बांध रहे हैं और साथ ही साथ कान्हा जी को याद भी कर रहे हैं। तो यहाँ से आपके सारे के सारे नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के कवर हो जाते हैं, ठीक है। और ये वाली जो मैंने अब स्टोरी ये पूरी की पूरी लिखी है, ये स्टोरी मैंने कहाँ पे लिखी है? ये स्टोरी मैंने एक पन्ने पे लिख दी है, ठीक है। अब संजय से क्या बन गया आपका? संजय नेशनल पार्क, ये रहा संजय नेशनल पार्क। फिर माधव, माधव नेशनल पार्क, तीन दोस्त थे ना, संजय, माधव एंड पाल। पाल से Palpur Kuno national park. Saturday को वन में घूमने गए, Saturday Satpura national park, one से वन विहार नेशनल पार्क। वहां पे उन्होंने क्या देखा? एक डायनासोर देखा, एक फॉसिल देखा, ठीक है। और उन्होंने सोचा डायनासोर को बांध लेते हैं, बांध से बांधवगढ़, और डर रहे हैं तो कान्हा जी को याद कर रहे हैं। और जो भी स्टोरी है मैंने किस पे लिखी है? एक पन्ने पे लिखी है। तो यहाँ से एक स्टोरी से मध्य प्रदेश के सारे के सारे नेशनल पार्क लर्न हो जाएंगे, ठीक है। ओमकार एंड कान्हा, ये आप एज इट इज याद कर लेना, सॉरी ओमकार एंड पेंच, ठीक है, दोनों ओमकार एंड पेंच, ओमकारेश्वर, ठीक है। पेन से ओम लिखना है, ठीक है। इसी पन्ने पे पेन से आप ओम ओम फिर लिख सकते हो, इसी पन्ने पे जिसमें मैंने बाकी की स्टोरी लिखी है, और उसी पन्ने के एंड पे आप पेन से ओम लिख रहे हो, तो ऐसे ये भी आप इसके साथ जोड़ सकते हो, राइट। तो ये है मध्य प्रदेश की स्टोरी। नेक्स्ट चलते हैं छत्तीसगढ़ पे। छत्तीसगढ़ में तीन नेशनल पार्क्स हैं, कौन-कौन से? Guru Ghasidas Sanjay national park, Indravati जिसको कुतरू नेशनल पार्क बोलते हैं, and Kanger valley national park.
अब इसको कैसे याद करेंगे? गुरुजी है, कौन से गुरुजी है? संजय। अब गुरुजी ने घसीटा, कौन से गुरुजी ने? गुरुजी ने, संजय गुरुजी ने, संजय गुरुजी ने घसीटा। किसको घसीटा? इंद्र को घसीटा। क्यों घसीटा? कान से पकड़कर घसीट दिया। गुरुजी ने, कौन से गुरु है? संजय गुरुजी है। संजय गुरुजी ने घसीटा, इंद्र को घसीटा कान से पकड़कर। कितनी बार? 36 बार घसीटा है, ठीक है। तो यहाँ से आपका छत्तीसगढ़ के 3 नेशनल पार्क याद हो जाएंगे। संजय गुरुजी ने कान से पकड़कर इंद्र को 36 बार घसीटा, तो ये आपकी स्टोरी बन जाएगी। संजय गुरुजी ने इंद्र को कान से पकड़कर 36 बार घसीटा। 36 बार से छत्तीसगढ़, संजय गुरु से गुरु घसीदास संजय नेशनल पार्क, इंद्र को इंद्रावती से कान से पकड़कर कंगेर वैली, राइट। नेक्स्ट चलते हैं झारखंड पे। झारखंड, झारखंड से हम क्या ले सकते हैं? झारखंड से झाड़ियाँ, ठीक है, खंडर झाड़ियाँ। अब बेटा है किसी का, घर से गुस्से हो गया, अपनी माँ से लड़कर चला गया, गुस्से हो गया, और बेटा ये गुस्से होकर कहाँ पे जा गया, चला गया, खंडर झाड़ियों में जाकर बैठ गया बेटा गुस्से होकर। ये रहा झारखंड स्टेट, ठीक है। तो बेटा गुस्से हुआ, गुस्से होकर कहाँ पहुंचा? खंडर झाड़ियों में पहुंचकर वहां पे बैठ गया। नेक्स्ट चलते हैं वेस्ट बंगाल पे। वेस्ट बंगाल के कौन-कौन से हैं? Buxa national park, Gorumara national park, Jaldapara national park, Neora valley national park, Singalila national park and Sundarban national park. कोई सिंह है, ठीक है, सिंह सरदार जो होते हैं सिंह, तो सिंह है, बहुत ही सुंदर है, गोरा गोरा सा सिंह है, सुंदर सा गोरा गोरा सा सिंह है, और हमने देखा उसके हाथ में एक नया नया बक्सा पकड़ा हुआ है, ठीक है। ऐसे कोई सिंह सरदार, बस एक स्टोरी को ना विजुअलाइज कर लिया करो तो उससे जल्दी याद हो जाएगा। एक सिंह सरदार है तो इसने अपने हाथ में एक बक्सा पकड़ा हुआ है, और ये जो बक्सा है नया नया बक्सा पकड़ा हुआ है और बहुत ही जल्दी में है, ठीक है। तो इसको किसी ने पूछा, अरे कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी में? कहता मैं बंगाल में जा रहा हूँ, वेस्ट बंगाल में जा रहा हूँ, ठीक है। वेस्ट की तरफ जा रहा है सरदार सिंह जी। सिंह जी है बड़े सुंदर से गोरू से, हाथ में नया नया बक्सा पकड़ा हुआ है और जल्दी जल्दी में वेस्ट की तरफ जा रहे हो, जा रहे हैं। उससे पूछा वेस्ट की तरफ कहाँ जा रहे हो? बोल रहे हैं वेस्ट बंगाल जा रहा हूँ, ठीक है। वैसे बंगाल ईस्ट की तरफ है इंडिया की अगर हम लोकेशन देखें तो, लेकिन स्टिल स्टोरी में आप बोल सकते हैं। तो सिंह से हो गया सिंगालीला नेशनल पार्क, सुंदर सा है सुंदरबन नेशनल पार्क, गोरा है गोरुमल नेशनल पार्क, हम इसके बारे में बयान कर रहे हैं कि कुछ किस तरह का दिख रहा है। तो हाथ में नया नया बक्सा पकड़ा है, नया means Neora valley national park, new Buxa बोल सकते हो, न्योरा वैली नेशनल पार्क, बक्सा से बक्सा नेशनल पार्क, जल्दी में है जल्दपारा नेशनल पार्क। कहाँ जा रहे हैं? वेस्ट बंगाल की तरफ जा रहे हैं तैयारी करके घूमने के लिए, राइट। फिर नेक्स्ट चलते हैं ओडिशा पे। ओडिशा में दो नेशनल पार्क है, एक है भीतरकनिका नेशनल पार्क, एक है सिमलीपाल नेशनल पार्क।
अब देखो, अब यहाँ पे कोई बंदा है, दो लड़के खड़े हैं, आपस में बातें कर रहे हैं, ठीक है, ये दो लड़के हैं तो आपस में ये बातें कर रहे हैं। अब ये जो लड़का है ना, ये बोल रहा है, कहता है यार मैं उड़ना चाहता हूँ, घूमना चाहता हूँ, मज़े करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये घर के अंदर है, ठीक है, ये घर के बाहर है, ये घर के अंदर है, और ये इसको घर के अंदर बुला रहा था, लेकिन ये बोल रहा है, कहता नहीं मैं घर के अंदर नहीं आऊँगा, मैं उड़ना चाहता हूँ, घूमना चाहता हूँ, मज़े करना चाहता हूँ। तो ये वाला बंदा क्या बोल रहा है, कहता है उड़ना सिंपल नहीं है, भीतर आ जाओ, उड़ना सिंपल नहीं है, भीतर आ जाओ। ये वाला अपने इस दोस्त को बोल रहा है। उड़ना से Odisha simple, Simlipal national park simple नहीं है, भीतर आ जाओ से भीतरकनिका नेशनल पार्क, राइट। फिर नेक्स्ट चलते हैं गुजरात पे। गुजरात में टोटल चार नेशनल पार्क है। Vansda national park, black buck जिसको बोलते हैं वेलावधर नेशनल पार्क, फिर आता है Gir national park and fourth है मेरीन नेशनल पार्क जिसको बोलते हैं gulf of Kutch national park, ठीक है। गुजरात, गुजरात से क्या कर, क्या बना सकते हैं, गुजरना, गुजर जाता है जब कोई, ठीक है, कैसे गुजर जाता है, जब कोई गुजर जाता है कैसे गुजरता है, जब वो ब्लैक बक से गिर जाता है, ठीक है, जब कोई ब्लैक बक से गिर जाता है तो वो गुजर जाता है, मर जाता है, बसता नहीं है, ठीक है। तो गुजर जाता है, कैसे गुजर जाता है, ब्लैक बक से गिर कर गुजर जाता है, बसता नहीं है, मर जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा आपके गुजरात के चार नेशनल पार्क, ठीक है। ब्लैक बक है यहाँ पे, ठीक है, ब्लैक बक से गिर गया, गिर के क्या हुआ, गुजर गया, बसेगा नहीं ये, गुजर जाएगा, गुजर जाएगा और मर जाएगा, ठीक है, गुजर जाएगा मर जाएगा, सिनोनियम हो गया, ठीक है, गुजर जाएगा मर जाएगा, गुजर से गुजरात हो गया, मर जाएगा से marine gulf of Kutch national park, black buck से गिर गया, ब्लैक बक नेशनल पार्क, गिर से गिर नेशनल पार्क, बसता नहीं है तो वंसदा नेशनल पार्क, राइट। तो इसके साथ ही आज की वीडियो खत्म करते हैं, बाकी के जो स्टेट्स बची है उसके हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye and have a nice day.